Filmi Gyan explained genius episode ten. Einstein की मौत से episode टेन की शुरुआत होती है। इनके ब्रेन को निकाला गया है रिसर्च के लिए। जैसा कि हर जगह होता है, इनके बेटे इसका विरोध करते हैं। पर Einstein जैसे genius के दिमाग में क्या-क्या था, यह एक अनसुलझी रहस्य थी, जिसे सॉल्व तो करना ही था। पर पहले आठ साल पीछे Einstein के बर्थडे पर आपसे मिलते हैं। Einstein काफ़ी चिड़चिड़े हो गए हैं। ये जापान पर एटॉमिक अटैक को लेकर परेशान हैं। ये एक काउंसिल बनाना चाहते हैं जो एटॉमिक बम बनाने से रोकने पर काम करे, पर इनके नए साथी को पॉलिटिक्स से डर लगता है। इन पर मूवी बनाने की बात चल रही थी, पर Einstein ने मंजूरी नहीं दी, क्योंकि मूवी वाले Einstein को ही बम बनाने का जिम्मेदार मान रहे थे। पर, पर Einstein कभी नहीं चाहते थे कि बम बनाया जाए। ये आज भी लाइट बेंड होने वाली थ्योरी पर काम कर रहे हैं, नीगरों को बढ़ा रहे, जिसे कोई पढ़ाना नहीं चाहता था। इनके यही सब काम की वजह से एफबीआई इनके पीछे लग गई थी। वो हर उस आदमी को परेशान करने लगी थी जो कम्युनिज्म से जुड़ा हुआ है या फिर कभी भी जुड़ा हुआ था। एफबीआई वाले Einstein को जेल भेजना चाहते थे या फिर जर्मनी वापस लौटा देना चाहते थे। इधर साइंटिस्ट के बीच ये बहस छिड़ी है कि एटम बम का क्या किया जाए। एक सलाह थी कि दो देश को सुपर पावर बनने दिया जाए ताकि दोनों देश डर से कुछ कर ही नहीं पाए। दूसरे का कहना था हम कुछ भी कर लें, सरकार रुकने वाली नहीं, तो क्यों ना हम ही कोशिश छोड़ दें। तीसरे ने कहा क्यों ना सरकार पर दबाव डाला जाए कि एटम बम बनाने की राइट्स आर्मी से छीनकर साइंटिस्ट को दे दिया जाए। पर कोई भी सुझाव Einstein को पसंद नहीं आता। Einstein का कहना था कि क्यों ना एक वर्ल्ड गवर्नमेंट की मांग की जाए जो हर देश के अंदरूनी मसले को सॉल्व करे, जिससे वर्ल्ड वार एक इतिहास बनकर रह जाएगी। अब तो Einstein क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, सब एफबीआई को पता चल रहा था, क्योंकि इनके ऑफिस में ही रिकॉर्डर लगा दिया गया। बीच में इनके बेटे की पुरानी कहानी दिखाई जाती है। जब वो Einstein को बताते हैं वो इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, पर Einstein का मानना था इंजीनियरिंग सिर्फ जोड़ तोड़ है, असली साइंस नहीं। तुम बहुत तेज हो, तुम साइंस पर ध्यान दो। अब आज के इंजीनियरों को क्या बताएं कि Einstein इस बारे में क्या सोचते थे। वैसे ये मेरा सोचना नहीं है, Einstein का सोचना है। Einstein बोलते हैं कि आप मिलेवा की तरह मत बन जाइए, अपनी माँ की तरह मत बन जाइए, बड़े सपने देखिए और उसे पूरा करने की कोशिश कीजिए। माँ की बात सुनकर इनको गुस्सा आ जाता है। Einstein से बोलते हैं आपकी वजह से, हमारी देखभाल की वजह से माँ ने साइंस छोड़ दी, आपको उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए।
अब प्रेजेंट का वक्त आता है, मिलेवा की डेथ हो जाती है, पर Einstein आज भी मिलेवा से मिलने नहीं जा पाए। इनके बेटे को ये काफ़ी ख़राब लगता है। वो Einstein को निर्दयी इंसान बोलते हैं और कभी कांटेक्ट नहीं करने की नसीहत देते हैं। Einstein कर भी क्या सकते थे, पूरी ज़िंदगी की गलती का बोझ लेकर जीना था इनको। इन पर फिल्म भी बन गई कुछ काट छांट के साथ, पर Einstein को फिल्म अब भी पसंद नहीं आई। ये जब फिल्म देखकर लौट रहे थे तब इनके पेट में दर्द उठा। डॉक्टर ने इनको सिगरेट पीने और इंटीमेट होने से मना कर दिया। इधर अमेरिका उन सब के साथ अत्याचार कर रही जो प्रेजेंट में कम्युनिज्म है या फिर कभी कम्युनिस्ट रह चुके हैं। तब Einstein एक इंटरव्यू देकर अमेरिका की बुराई करते हैं। अमेरिका किस तरह से भेदभाव कर रहा, वो किस तरह से एटम बम का मिसयूज़ कर रहा है, यह सब एक इंटरव्यू में बोल देते हैं। एफबीआई तिलमिला उठती है, वो और ज़्यादा जासूसी करने लगती है ताकि ज्यों ही कुछ क्लू मिले Einstein की वाट लगा दे। जिसका भी क्लू मिल रहा सबको कड़ी सज़ा दी जा रही है। कईयों को फांसी सिर्फ इसलिए दे दिया गया क्योंकि वो फ्रीडम ऑफ स्पीच को अच्छे से यूज़ करते थे। Einstein को यह क्रूरता बर्दाश्त नहीं हुई। वो गवर्नमेंट के खिलाफ लेटर लिख देते हैं। हमेशा चुप रहने वाली इनकी सेक्रेटरी हेलेन इनको समझाती है, ऐसा मत करिए, गवर्नमेंट आपके पीछे पड़ जाएगी। और वही हुआ। एफबीआई को तो बस बहाना चाहिए था इनको ह्यूमिलिएट करने का। वो इस लेटर के बाद मिल गया। हर जगह न्यूज़पेपर में इनके बारे में बुरा भला कहा गया। न्यूज़ पर भी इनकी बातों को बकवास कहा गया, जिस पर किसी भी देशभक्त को ध्यान नहीं देना चाहिए। यह सारी कॉन्स्पिरेसी एफबीआई एजेंट मैकी को पसंद नहीं आती, पर उनके हाथों में कुछ नहीं था। इधर Einstein भी इन सब बातों से परेशान हो गए थे। उनको हर जगह कूड़ा कागज़ नज़र आ रहा था। वो ऑफिस भी नहीं जा रहे थे। ये जब घर पर अकेले थे तब एक बच्ची आती है, इनकी काफ़ी तारीफ़ करती है ताकि ये उसका मैथ का होमवर्क बना दे। Einstein जिस तरह से फूलों के माध्यम से मैथ समझाते हैं, एलाइस को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। तभी हेलेन आ जाती है, बच्ची को जाने को बोल देती है, पर बच्ची अपना काम कर चुकी थी। एलाइस में क्यूरियोसिटी देख Einstein को भी अपना क्यूरियोसिटी याद आ गई। वो उसी वक्त तैयार होकर ऑफिस जाते हैं। हर जगह बात फैल गई कि Einstein ऑफिस आए हैं। ये यूनिफाइड फील्ड थ्योरी पर काम करने लगे। तभी नील्स बोर इनसे मिलने आए। फिर से Einstein की गलती पकड़ ली, पर इस बार Einstein गुस्सा नहीं हुए। वे नील्स बोर से काफ़ी बात करते हैं एटम बम के फ्यूचर पर और खुद के फ्यूचर पर। बहुत दिनों के बाद किसी से बात करके इनको काफ़ी राहत मिलती है। फिर ये घर आकर अपना कोई पेपर ढूंढने लगते हैं, पर उस पेपर की जगह मिलेवा का लेटर मिल जाता है, जिसे हेलेन ने संभाल कर रखा था। वो सारे लेटर को Einstein बारी बारी से पढ़ने लगते हैं। इसी बीच एलाइस इनसे मिलने आ जाती है।
कई सवाल करती है, पर जब इनके ग्रैंड डॉटर का गिफ्ट निकालती है तब Einstein को अपना परिवार याद आ जाता है। वो एलाइस को कल आने को बोलते हैं और बेटे के बारे में सोचने लगते हैं, पर कॉल तो कर नहीं सकते क्योंकि बेटा ने ही मना कर दिया था। पर हेलेन के बहुत समझाने पर ये कॉल करने को तैयार हो जाते हैं। इनका पूरा परिवार इनसे मिलने आता है। बाप बेटे में खूब बातचीत होती है। Einstein अपने बेटे से काफ़ी माफ़ी मांगते हैं, मिलेवा की भी काफ़ी तारीफ़ करते हैं। वैसे भी किसी चीज़ की कद्र तभी पता चलती है जब वो आपके पास से चली जाए। बच्चों को खेलता देख Einstein काफ़ी खुश होते हैं, पर इसी वक्त इनके पेट में दर्द शुरू हो जाता है। इनके पास अब ज़्यादा वक्त नहीं है। यह जानकर हेलेन को काफ़ी बुरा लगता है, पर Einstein समझाते हैं, नेचर की गहराई को जानो तब कुछ बुरा नहीं लगेगा। हर चीज़, हर घटना उसी का पार्ट है। अब इस सीन के बारे में क्या ही कहूँ, great scientist of the world एक बड़ी विरासत और एक लंबी बहस छोड़कर दुनिया से चला गया। इनके बेटे का कहना था कि आप कितना भी इनके ब्रेन पर रिसर्च कर लें, आप उनकी प्रतिभा को नहीं समझ सकते। यह सिर्फ ब्रेन है, इससे पूरा इंसानी व्यक्तित्व को नहीं समझा जा सकता। अंत में अपनी ज्ञान का स्रोत एलाइस को बताते जाते हैं, वो है क्यूरियोसिटी, सवाल पूछना, चाहे लोग आपको बेवकूफ़ ही क्यों न समझें। इस स्माइल के साथ genius से विदा लेते हैं। इसी मोड़ पर genius सीजन वन का आखिरी एपिसोड ख़त्म होता है। आपको यह explanation कैसा लगा उसके बारे में कमेंट में ज़रूर बताएं, और आगे किस फिल्म या वेब सीरीज़ का explanation चाहते हैं जो थोड़ी सी मोटिवेशनल हो, साइंस फिक्शन हो, या फिर हिस्टोरिकल हो, या फिर किसी भी नॉलेज बेस्ड मूवी या वेब सीरीज़ का explanation चाहते हैं तो उसके बारे में आप कमेंट में बता सकते हैं। यदि आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। जिसे भी साइंस पसंद है, जिसे भी Albert Einstein पसंद है, उसको तो आप ये ये explanation ज़रूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
यदि आप भी अच्छी मूवी देखने के शौकीन हैं तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल का टैगलाइन है subscribe for best movie not latest movie.